नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Tiwari Academy में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कक्षा सात के सामाजिक विज्ञान में इतिहास के अध्याय नौ की, जिसका शीर्षक है क्षेत्रीय संस्कृतियों का निर्माण। आइए सबसे पहले इसका पाठ्यक्रम देख लेते हैं। दोस्तों, इस अध्याय में हम बात करने वाले हैं चेर और मलयालम भाषा के विकास की। इसके साथ ही हम जानेंगे शासक और उनकी धार्मिक परंपराओं के विषय में, खास करके जगन्नाथी संप्रदाय के विषय में। इसके बाद हमें जानने का मौका मिलेगा राजपूत और शूरवीरता की परंपराओं के बारे में। इसके साथ ही क्षेत्रीय सीमांतों से परे कथक नृत्य की कहानी। इसके साथ ही दोस्तों, इस अध्याय में मैं आपको कुछ तीन से चार प्रमुख नृत्यों के बारे में भी बताने वाला हूं। इसके साथ ही हमें शास्त्रीय नृत्य क्या होता है, क्यों होता है और आखिर क्यों हम इन्हें इसे शास्त्रीय संगीत या शास्त्रीय नृत्य के नाम से जानते हैं, यह भी हमें देखने का मौका मिलेगा। इसके बाद जब हम जानेंगे संरक्षकों के लिए चित्रकला, लघु चित्रों की परंपरा। इसके साथ बंगाल को जानेंगे नजदीक से एक नजर के तौर पर, और अंत में हम देखेंगे पीर और मंदिर। और इस तरह से हम पहुंचेंगे इस अध्याय के निष्कर्ष पे। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं और चलते हैं इस रोचक सफर की ओर। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं शीर्षक जो है वह दिया हुआ है क्षेत्रीय संस्कृतियों का निर्माण, है ना, ये हमारे अध्याय का नाम है। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं पहला पैराग्राफ, है ना। सबसे पहले हम इस पहले पैराग्राफ को समझते हैं कि इसमें क्या दिया हुआ है। दोस्तों, अगर मैं आपसे कहूं कि आप यदि लोगों के बारे में बताइए, है ना, उन लोगों के बारे में बताइए जो आपकी क्लास में पढ़ते हैं, आपके सेक्शन में है, तो आप किस प्रकार से उन लोगों के बारे में मुझे बता सकते हैं? वो कौन-कौन से पैमाने होंगे जिसके तौर पर आप जो हैं लोगों के विषय में जानकारी मुझे देंगे? तो आप कहेंगे कि सर उनके बोलचाल को लेकर के हम उनके बारे में बता सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि कोई राजस्थानी बोल रहा है तो हम यह कह सकते हैं कि वह राजस्थान से संबद्ध है, यानी कि जुड़ा हुआ है, है ना। कोई मराठी बोल रहा है तो इससे यह अर्थ निकलता है कि वह महाराष्ट्र का रहने वाला है। तो एक तो उनकी जो बोलचाल है, उनकी जो भाषा है, वह हमें उनके बारे में बताती है, है ना। जैसे कि तमिल या उड़िया, यहाँ पे इस पैराग्राफ में उदाहरण दिया हुआ है तमिल या उड़िया भाषा का। तो आमतौर पर इसका क्या अर्थ हुआ? अगर कोई व्यक्ति हमारे सामने तमिल कह रहा है, तमिल में बोल रहा है या फिर उड़िया में बोल रहा है, तो आमतौर पर हम इसका यही अर्थ निकालेंगे ना दोस्तों कि या तो वह तमिल या उड़िया बोलता है तो वह तमिलनाडु या फिर उड़ीसा में रहता होगा, है ना। बिल्कुल सही कहा ना मैंने। और इसी प्रकार से हम हर क्षेत्र को कुछ खास किस्म के भोजनों के आधार पर भी पहचानते हैं।
भाई अलग अलग जगह का अलग अलग भोजन होता है, है ना। आप जानते हैं कि यदि दक्षिण भारतीय मैं भोजन की बात करूं तो इडली आपको याद आ जाएगी, है ना। इसी प्रकार से अगर गुजरात की बात करूं तो फाफड़ा, जलेबी, यह सब याद आएगा, है ना। तो भोजन से भी हम अलग अलग जगहों की पहचान कर सकते हैं, ठीक है। इसके साथ ही वहां का पहनावा, वहां के वस्त्र कैसे हैं, ठीक है ना। अगर कोई कश्मीर से है तो वह ठंड से बचने के लिए जो कपड़े होते हैं उनका अधिक उपयोग करते हैं, है ना, जैसे पाश्मीना शॉल इत्यादि, है ना। इसके बाद में काव्य से पहचाना जाता है, नृत्य से, संगीत से, है ना, और चित्रकला आदि सबसे जोड़ करके जो है हम पहचान सकते हैं किसी व्यक्ति को कि वह व्यक्ति जो है वह किस प्रकार का है और कहाँ से है, है ना। अब आगे इस पैराग्राफ में जो है वह हमें यह बताया गया है कि कभी-कभी दोस्तों क्या होता है, हम इन चीजों को मान करके चलते हैं, इन अस्मिताओं को मानकर चलते हैं और हमारी जो सोच है वह कुछ इस प्रकार से तैयार हो जाती है कि यह जो है यह हमेशा से ही इस प्रकार से अस्तित्व में रहा होगा, यानी ये हमेशा से एग्जिस्टेंस इसका रहा होगा। अब आप कहेंगे कि हमेशा से अस्तित्व में है, इसका क्या अर्थ हुआ? तो जैसे मान लीजिए कि नवरात्रि की पूजा होती है, ठीक है ना, दुर्गा जी की पूजा होती है नौ दिनों तक के, तो हम यह मान के चलते हैं कि जब से विश्व की शुरुआत हुई होगी, दुनिया की शुरुआत हुई होगी, तभी से यह पूजा शुरुआत से ही चली आ रही है, है ना, क्योंकि यह तो काफी प्राचीन पूजा मालूम पड़ती है। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है, बहुत सारी चीजें जो हैं उनमें परिवर्तन आया है, वह हमेशा से इसी प्रकार से अस्तित्व में नहीं है। भिन्न भिन्न क्षेत्रों की अगर मैं बात करूं, है ना, यहाँ पे दिया हुआ है अलग अलग क्षेत्रों की जो विभाजक सीमाएं हैं जो उन क्षेत्रों को अलग करती है या मैं कहूं कि जोड़ती है, ठीक है ना, वो विभाजक सीमाओं के बनने में महत्वपूर्ण अगर सबसे किसी की भूमिका रही है तो दोस्तों वह है समय, है ना। समय की जो भूमिका है वह सबसे महत्वपूर्ण रही है। जैसे जैसे समय समय आगे बढ़ता गया, जैसे जैसे काल आगे बढ़ता गया, चलते रहा, काल का पहिया घूमा, वैसे वैसे क्या हुआ कि जो संस्कृतियां हैं, है ना, वह धीरे धीरे बदलते चली गई, जिन्हें हम आज मुख्य रूप से क्षेत्रीय संस्कृतियों के तौर पर जानते हैं, ठीक है ना। जैसे जैसे समय आगे बढ़ा वह क्या हुई, बदलते चली रही, बदलते चली गई। और मैं आपको बता दूं कि वह आज भी निरंतर बदल रही है। यह जो बदलने का क्रम है, यह जो परिवर्तन का क्रम है, यह सदैव चलता रहता है, कुछ भी निश्चित नहीं है, ठीक है ना। दोस्तों क्षेत्रीय संस्कृतियों की अगर मैं बात करूं ना कि जिन जो किस प्रकार से अगर विकसित हुई है, अगर हम इस पे जोर दें, इस प्रश्न को के उत्तर को जानने का प्रयास करें, तो मैं आपको बता दूं कि यह जो है एक बहुत ही कठिन प्रक्रिया है, एक बहुत ही जटिल प्रक्रिया है, ठीक है ना। आसानी से ये जो क्षेत्रीय संस्कृतियां हैं यह विकसित नहीं हुई है, काफी लंबा समय लगा है, ठीक है ना। और इस प्रक्रिया के तहत अगर मैं बात करूं तो बहुत सारी जो स्थानीय परंपराओं का जिक्र इस पैराग्राफ में आपके सामने किया जा रहा है, है ना। तो ऐसी स्थानीय परंपराओं और उपमहाद्वीप के अन्य भागों के विचारों के आदान प्रदान ने एक दूसरे को संपन्न बना दिया है।
अब दोस्तों आप इसको इस तरह से समझिए कि जैसे मान लीजिए आपका एक दोस्त है, वह जो है मराठी का उपयोग अधिक करता है, पर आपका मित्र है, है ना, जब आपको उससे बात करनी हो तो वह भी आपकी तरह हिंदी बोलता है। मान लीजिए आपको मराठी का ज्ञान शुरुआत में नहीं है, अब आप उसके साथ रहेंगे, धीरे धीरे वह आपसे कुछ सीखेगा, आप उससे कुछ सीखेंगे और ऐसा होगा कि आपको मराठी के बहुत सारे शब्द जो हैं वह समझ में आने लगेंगे। होगा ना ऐसा? धीरे धीरे करके आप बड़ी आसानी से, बड़ी सरलता के साथ में जो है मराठी सीख जाएंगे। बहुत सारे शब्द ऐसे होंगे जिनका अर्थ आपको पता चल जाएगा और यह भी हो सकता है कि समय आने पर आप भी उससे उन्हीं शब्दों के माध्यम से वार्तालाप करें जो आपने उससे सीखी है, है ना। तो क्या हुआ, हम एक ऐसे व्यक्ति के साथ रहे जिसे मराठी आती है और धीरे-धीरे हम भी मराठी सीख गए। तो ऐसे ही दोस्तों क्या हुआ कि ये जो क्षेत्रीय संस्कृतियां हैं यह भी विकसित हुई। अलग-अलग लोग अलग-अलग तरह से पूजा पाठ करते थे, अलग-अलग तरह से नृत्य करते थे, गीत गाया करते थे, है ना, संगीत और भाषा, भोजन, वस्त्र, यह सभी चीज़ें जो हैं एक दूसरे से जैसे जैसे समय बढ़ता गया आपस में मिलती चली गई और संस्कृति का हिस्सा बनती चली गई। वह संस्कृति जिसे हम क्षेत्रीय संस्कृति के नाम से वर्तमान में जानते हैं, ठीक है ना। और दोस्तों यह विचारों के आदान प्रदान ने ही क्या किया है, एक दूसरे को संपन्न बना दिया है, ठीक है ना। इसमें आगे यही बताया गया है कि जैसा कि हम देखेंगे कुछ परंपराएं तो कुछ विशेष क्षेत्रों की अपनी है, ठीक है ना, जबकि कुछ की अगर हम बात करें तो वह अन्य अलग-अलग भिन्न-भिन्न क्षेत्रों में एक समान प्रतीत होती है। लेकिन इसके अलावा दोस्तों कुछ ऐसी परंपराएं भी हैं जो किसी एक खास इलाके के पुराने रीति रिवाजों से तो निकली हैं, लेकिन अन्य क्षेत्रों में जाकर उन्होंने एक नया रूप ले लिया है, ठीक है ना। मुझे उम्मीद है कि आपको यह पैराग्राफ समझ में आया होगा। इस पैराग्राफ में हमें यही बताने का प्रयास किया गया है कि कैसे क्षेत्रीय संस्कृतियां विकसित हुई, है ना, और यह कितनी जटिल प्रक्रिया है। और इसके बाद हमें यह भी समझ में आया कि किस प्रकार से अलग-अलग लोग, अलग-अलग विभाजक सीमाएं जो क्षेत्रों की होती हैं, उनके द्वारा लोगों ने अपनी संस्कृति में अपने जो विचार है उनके आदान प्रदान से जो है अलग-अलग क्षेत्रों में क्या किया, अपनी संस्कृति को संपन्न बनाया, ठीक है ना। ओके, अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों और इस शीर्षक को पढ़ते हैं जो है चेर और मलयालम भाषा का विकास, है ना। इसे हमने अपने पाठ्यक्रम में सबसे पहले सबसे ऊपर रखा है। तो चलिए शुरुआत करते हैं और जानते हैं कि क्या कुछ खास है इस शीर्षक में हमारे जानने के लिए आपकी इस किताब में, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है कि आइए भाषा और क्षेत्र के बीच अंतः संबंध के एक उदाहरण से अपना विश्लेषण प्रारंभ करें, ठीक है ना। दोस्तों वही उदाहरण यहाँ पर भी लिया गया है भाषा और क्षेत्र का। अब यहाँ पर दोस्तों जिक्र आता है महोदयपुरम का।
अब आप कहेंगे ये महोदयपुरम क्या है, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि महोदयपुरम का जो चेर राज्य है, है ना, वह दक्षिण पश्चिम भाग में जो आज वर्तमान में जो केरल है ना, उसका एक हिस्सा है, ठीक है ना। और बात इसकी हो रही है कब से, नौवीं शताब्दी से। यह नौवीं शताब्दी में दोस्तों स्थापित किया गया था, आप देख सकते हैं पैराग्राफ में लिखा हुआ है, ठीक है ना। और अगर हम बात करें दोस्तों इस इलाके की भाषा की, तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो है संभवतः मलयालम भाषा जो है वह बोली जाती है, ठीक है। हमें कैसे पता चला? क्योंकि इस समय के जो शासक हैं उन्होंने मलयालम भाषा या लिपि का जो प्रयोग है वह किया है, किसमें? अपने अभिलेखों में, ठीक है। दोस्तों इस भाषा का प्रयोग जो है वह उपमहाद्वीप के सरकारी अभिलेखों में, है ना, उस समय के जो सरकारी अभिलेख हैं, जिसे हम कामकाज की भाषा भी अक्सर कहा करते हैं, है ना, सरकारी कार्य सारे होते हैं, तो सरकारी अभिलेखों में किसी क्षेत्रीय भाषा के प्रयोग के सबसे पहले उदाहरण जो प्राप्त हुए हैं उसमें से एक है। कौन सी भाषा का प्रयोग? मलयालम भाषा का प्रयोग। दोस्तों आप ना बड़े ही एकाग्र मन से सुनिएगा, ठीक है ना, जो मैं आपको सुना रहा हूं, क्योंकि यह वीडियो देखने के बाद में इस पाठ का ऐसा कोई हिस्सा नहीं बचेगा जो आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है ना। तो बड़े ध्यान से और बड़े गौर से आप मेरी बातों को सुनिएगा, है ना। और मुझे उम्मीद है कि आप इस वीडियो को जो है बिना किसी डिस्टरबेंस के सुन रहे हैं, ठीक है ना। हम बात कर रहे हैं महोदयपुरम के चेर राज्य की, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले स्क्रीन पर दोस्तों जो आपको यह चित्र दिखाई दे रहा है, मैं चाहता हूं कि आप इस पर गौर करें, एक नज़र डालें, है ना। यह एक अभिलेख है जो हमें आरंभिक केरल का है, प्राप्त हुआ है, मलयालम में यह रचा हुआ है, है ना। इसकी जो लिपि मैं कहूँ वह कौन सी है? मलयालम है, ठीक है ना। ओके, अब हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों। चेर लोगों ने संस्कृत की परंपराओं से भी बहुत कुछ ग्रहण किया, ठीक है ना। केरल का मंदिर रंगमंच, है ना, यहाँ पर दिया हुआ है, मैं अंडरलाइन कर देता हूँ। केरल का मंदिर रंगमंच जिसकी परंपरा इस युग तक खोजी जा सकती है, संस्कृत के महाकाव्यों पर आधारित था, ठीक है ना। दोस्तों यहाँ पर जिक्र आता है केरल के मंदिरों का, ठीक है ना, रंगमंचों का। तो अगर हम बात करेंगे इनकी परंपराओं की, ठीक है ना, तो यहाँ पर यही बताया गया है कि इस युग तक जो है यहाँ पर खोजी जा सकती है, ठीक है ना। और संस्कृत के जितने भी महाकाव्य थे यह सब उसी पर आधारित था। दोस्तों 12वीं शताब्दी के आसपास बताई जाती है क्या मलयालम भाषा की पहली साहित्यिक कृति, है ना। यहाँ पर लिखा हुआ है मलयालम भाषा की पहली साहित्यिक कृतियां जो लगभग 12वीं शताब्दी की बताई जाती है।
दोस्तों, यह जो भाषा है ना, इसे आप कहिए कि यह संस्कृत की ऋणी है, ठीक है ना। प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष रूप से किसकी ऋणी है? यह संस्कृत की ऋणी है। इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ है कि यह कहीं ना कहीं संस्कृत से ही आई है। यह भी एक काफी रोचक बात है दोस्तों कि चौदहवीं शताब्दी का जो एक ग्रंथ है जिसका जिक्र यहाँ पे किया गया है, इसका नाम है लीला तिलकम, ठीक है ना, जो कि व्याकरण और काव्य शास्त्र का विषय मतलब इसमें है। अगर आप इसके विषय की बात करें तो इसमें व्याकरण और काव्य शास्त्र के बारे में दिया है, है ना। तो इसका विषय क्या है? मणिप्रवालम। इस शैली में यह लिखा गया है। कौन सी शैली में लिखा गया है? मणिप्रवालम। अब इसका अर्थ क्या होता है दोस्तों? इसका अर्थ होता है मणिप्रवालम का हीरा और मूंगा, ठीक है ना। यहाँ जो दो भाषाएं हैं, संस्कृत और क्षेत्रीय भाषा के साथ साथ प्रयोग की ओर संकेत यह जो है शब्द करता है। देख सकते हैं हीरा और मूंगा, है ना, यह दो अलग अलग चीजों को बता रहा है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और अगला शीर्षक देखते हैं जो है शासक और धार्मिक परंपराएं, जगन्नाथी संप्रदाय। मैंने आपको बताया था जब पाठ्यक्रम बता रहा था कि हम इसके बारे में भी इस अध्याय में बात करेंगे, लेकिन इससे पहले आप अपनी दाईं ओर इस चित्र को देखिए। यह जो चित्र है बालभद्र, सुभद्रा और जगन्नाथ की लघु मूर्तियां हैं, ठीक है ना। तालपत्र की पांडुलिपि उड़ीसा से यह प्राप्त हुआ है, ठीक है। दोस्तों, यहाँ पर यही बताया गया है इस पैराग्राफ की शुरुआत में कि जो अलग-अलग क्षेत्रों की जो क्षेत्रीय संस्कृतियां हैं जिनके बारे में हम इस पैराग्राफ में जानेंगे, और हमने इसके पहले भी क्षेत्रीय संस्कृतियों की बात की, तो यह क्षेत्रीय धार्मिक परंपराओं से ही तो विकसित हुई थी, है ना। जो भी धार्मिक परंपराएं थी उन्हीं का अनुसरण पीढ़ी दर पीढ़ी बढ़ता चला गया और क्षेत्रीय संस्कृतियां आगे बढ़ती चली गई, उनका विकास हुआ, ठीक है ना। और इसका जो सबसे उत्तम उदाहरण है, सर्वोत्तम उदाहरण है दोस्तों, वह है पुरी उड़ीसा में जगन्नाथ का संप्रदाय, ठीक है ना। अब जगन्नाथ का अर्थ क्या होता है? जग, जो जग का नाथ हो, यानी कि जो दुनिया का मालिक हो, ठीक है ना। तो यह दुनिया के मालिक भगवान विष्णु का पर्यायवाची है, ठीक है ना दोस्तों। तो जगन्नाथ संप्रदाय का यहाँ पे जिक्र आया है पुरी उड़ीसा का, ठीक है। आज तक दोस्तों जो है जगन्नाथ की जो काष्ठ प्रतिमा है, है ना, यानी लकड़ी की जो प्रतिमा है, वह स्थानीय जनजाति लोगों द्वारा बनाई जाती है। और इससे क्या अर्थ निकलता है दोस्तों? इससे यही अर्थ निकलता है कि जो जगन्नाथ है वह मूलतः एक स्थानीय देवता थे, जिन्हें आगे चल करके किसका रूप दे दिया गया? भगवान विष्णु का रूप मान लिया गया। मुझे उम्मीद है आपको यह समझ में आ रहा होगा। इसके बाद इन चार से पांच लाइनों में यह बताया गया है गंग वंश के बारे में कि गंग वंश जो है बारहवीं शताब्दी की बात हो रही है। इसमें एक राजा अनंतवर्मन थे। और यहाँ पर यह भी बताया गया है दोस्तों उनके बारे में कि वह अत्यंत प्रतापी थे, ठीक है ना। उन्होंने क्या किया था दोस्तों, गंग वंश के राजा अनंतवर्मन ने पुरी में पुरुषोत्तम जगन्नाथ के लिए एक मंदिर बनवाने का निश्चय किया था, ठीक है ना। और उसके बाद दोस्तों 1230 में राजा अनंग भीम तृतीय ने अपना राज्य पुरुषोत्तम जगन्नाथ को क्या कर दिया था, अर्पित कर दिया और स्वयं को जगन्नाथ का प्रतिनियुक्त घोषित किया। दोस्तों हमने पिछले अध्यायों में भी यही देखा है, आपने मुझे उम्मीद है पहले के वीडियो जरूर देखे होंगे, उसमें हमने यही देखा कि जो अक्सर राजा हुआ करते थे, राजा, महाराजा, सुल्तान, बादशाह, यह सभी अपने को खुदा का, ईश्वर का जो है क्या बताते थे, आ, मतलब एक रूप, प्रतिरूप बताते थे, है ना। आ, हमने यह भी देखा कि कुछ बादशाह जो है, सुल्तान, वो स्वयं को अल्लाह की परछाई बताया करते थे, ठीक है ना। तो यह सब चीज़ें हमने देखी हैं, आप वो वीडियो को ज़रूर देखिएगा अगर आपने नहीं देखे हैं तो, है ना। इसके बाद आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आगे इस मंदिर के बारे में ये बताया है कि जैसे जैसे इस मंदिर को तीर्थ स्थल यानी कि तीर्थ यात्रा के केंद्र के रूप में धीरे धीरे महत्व मिलता चला गया, उसी प्रकार से वैसे ही सामाजिक तथा राजनीतिक मामलों में भी इसकी जो है क्या बढ़ती चली गई, सत्ता बढ़ती चली गई, ठीक है ना। जिन्होंने भी दोस्तों उड़ीसा को जीता है, ठीक है ना, कौन कौन है जिन्होंने उड़ीसा को जीता था, मुगलों ने जीता, मराठों ने जीता, या हम बात कर लें अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी की, ठीक है ना। तो सभी ने क्या किया अपने अपने समय में जब इसको जीता उड़ीसा को, तो इस मंदिर पर अपना नियंत्रण जरूर स्थापित किया। अब इस मंदिर पर अपना नियंत्रण स्थापित करने का प्रयत्न उन्होंने आखिर क्यों किया? क्योंकि वह उस समय ऐसा महसूस करते थे दोस्तों कि मंदिर पर नियंत्रण प्राप्त करने से स्थानीय जनता में उनका शासन स्वीकार्य हो जाएगा, यानी जो जनता है वह उनको क्या कर लेगी, स्वीकार कर लेगी एक शासक के रूप में, ठीक है। यह जो मंदिर का आप चित्र देख रहे हैं यह जगन्नाथपुरी, जगन्नाथ मंदिर है पुरी का, ठीक है ना, ठीक है। आगे का अगला शीर्षक है राजपूत और शूरवीरता की परंपराएं। दोस्तों जिक्र आता है 19वीं शताब्दी का, ठीक है ना, यानी 1800 से 1899 तक का समय। दोस्तों 19वीं शताब्दी में ब्रिटिश लोग उस क्षेत्र को जहां आज का अधिकांश राजस्थान स्थित है, यानी जहां पे आज का अधिकांश कौन सा हिस्सा है, राजस्थान का है, उसको ब्रिटिश लोग क्या कहते थे 19वीं शताब्दी में, राजपूताना कहते थे। क्या कहते थे? राजपूताना। अब इससे क्या समझ में आता है? इससे हमें यह समझ में आता है कि वह एक ऐसा प्रदेश था दोस्तों जहां पे उस समय, उस समय कहना गलत होगा, जहां पे केवल अथवा प्रमुख रूप से राजपूत ही रहा करते थे, लेकिन यह जो बात है यह सिर्फ आंशिक रूप से ही सत्य है। ऐसे अनेक समूह थे और मैं कहूँगा कि आज भी है, है ना, यहाँ लिखा हुआ है, जो उत्तरी तथा मध्यवर्ती भारत के अनेक क्षेत्रों में अपने आप को राजपूत कहते थे। और दोस्तों यह भी सच है कि राजस्थान में राजपूतों के अलावा अन्य लोग भी रहते हैं, है ना। लेकिन इसके बावजूद अक्सर यह माना जाता है कि राजपूतों ने राजस्थान को एक विशिष्ट संस्कृति जो है वह प्रदान की है, ठीक है ना। मुझे उम्मीद है कि आपको यह समझ में, अ, समझ में आ रहा होगा, ठीक है ना। दोस्तों यह जो सांस्कृतिक परंपराएं हैं यह वहाँ के शासकों के आदर्शों तथा अभिलाषाओं के साथ घनिष्ठ साथ घनिष्ठता से जुड़ी हुई थी, ठीक है ना। दोस्तों यह चित्र आप देख पा रहे होंगे, है ना, यह बीकानेर के राजकुमार राज सिंह का चित्र है। जिक्र आता है दोस्तों 8वीं शताब्दी का, ठीक है ना। लगभग 8वीं शताब्दी से आज के राजस्थान के अधिकांश भाग पर, ठीक है ना दोस्तों, विभिन्न परिवारों के राजपूत राजाओं का शासन रहा है। हमने पृथ्वीराज चौहान के बारे में पढ़ा था, है ना, एक ऐसा ही शासक था। और ये शासक ऐसे शूरवीरों के आदर्शों को अपने हृदय में संजोए रखते थे जिन्होंने रण क्षेत्र में बहादुरी से लड़ते हुए अक्सर मृत्यु का वर्ण किया मगर पीठ नहीं दिखाई। आप सोचिए दोस्तों कि आदर्श जो है राजाओं का वह क्या है। आदर्श जो है वह यह है कि वो वो राजाओं को अपना आदर्श मानते थे जिन्होंने क्या किया, युद्ध में बहादुरी से लड़ाई लड़ी और कभी भी युद्ध के मैदान में पीठ नहीं दिखाई। विजय के लिए बहादुरी के साथ मृत्यु का क्या किया, वर्ण किया, ठीक है ना। मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा। राजपूत शूरवीरों की दोस्तों जो कहानियां हैं ना, कहानियां काव्यों एवं गीतों में यह सुरक्षित है और विशेष रूप से दोस्तों प्रशिक्षित चारण भाटों द्वारा गाई जाती है। यह एक विशेष प्रकार की आप समझ लीजिए श्रेणी है कुछ लोगों की, है ना, जो गाए गाते हैं, भाट लोग, चारण लोग, आपने सुना होगा, ठीक है दोस्तों। अब यह जो गीत है, यह जो काव्य है, है ना, यह ऐसे शूरवीरों की स्मृति को सुरक्षित रखते थे और उनसे यह आशा की जाती थी कि वे अन्य जनों को भी जो है उन शूरवीरों का अनुकरण करने के लिए प्रेरित करेंगे और प्रोत्साहित करेंगे। अब दोस्तों हम यह तो जानते ही हैं कि जब कोई व्यक्ति देश के लिए, है ना, अपनी मातृभूमि के लिए, अपने लोगों के लिए लड़ाई लड़ता है, है ना, या कुछ ऐसा कर जाता है जो कि एक बहुत बड़े परिवर्तन का कारण बनता है, तो हमें उस व्यक्ति को, हम उस व्यक्ति को याद रखते हैं, आसानी से उन्हें भुलाया नहीं जा सकता। जैसे अगर मैं आज भी बात करूं तो हम भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव, सुभाष चंद्र बोस, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी, इन सबको हम याद रखते हैं, है ना। एपीजे अब्दुल कलाम हमें याद है, तो स्वामी विवेकानंद याद है। तो यह सबको हमने याद क्यों रखा है और क्यों हम इनको अपना आदर्श मानते हैं? क्योंकि ये सब वह लोग हैं जिन्होंने हमारे देश के लिए, हमारे लोगों के लिए, हमारी मातृभूमि के लिए बहुत कुछ किया है, है ना। इनका पूरा जीवन हम सब लोगों के लिए समर्पित है। तो इन्हें हम क्या मानते हैं, अपना आदर्श मानते हैं। तो उस समय भी दोस्तों क्या था कि ये जो कुछ काव्य थे, गीत थे, वो कुछ ऐसे ही शूरवीरों की स्मृति को सुरक्षित रखा करते थे और जब भी यह गाए जाते थे तो उनसे यह अपेक्षा रखी जाती थी, आशा थी कि वे अन्य जनों को भी उन शूरवीरों का अनुकरण करने के लिए क्या करेंगे, मोटिवेट करेंगे, प्रेरित करेंगे, इंस्पायर करेंगे, प्रोत्साहित करेंगे, ठीक है ना। दोस्तों साधारण जन भी इन कहानियों से आकर्षित हुआ करते थे और इन कहानियों में अक्सर नाटकीय स्थितियों और स्वामी भक्ति, मित्रता, प्रेम, शौर्य, क्रोध आदि प्रबल संवेगों का चित्रण होता था, यानी कि सभी प्रकार के रसों का इसमें मिश्रण था, ठीक है ना दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पर एक प्रश्न पूछा गया है कि क्या स्त्रियों को भी इन कहानियों में स्थान प्राप्त था? तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि जी हाँ, कभी-कभी वे झगड़े के कारण के रूप में विद्यमान है। जब पुरुष स्त्रियों को जीतने के लिए अथवा उनकी रक्षा के लिए आपस में लड़ते थे, कहीं-कहीं यह भी चित्रित किया गया है कि स्त्रियां अपने शूरवीर पतियों का जीवन मरण दोनों में अनुसरण करती थी, ठीक है ना। यहाँ पर एक उदाहरण दिया है दोस्तों सती प्रथा का, ठीक है ना। इस प्रथा में क्या होता था कि जो पति मर गया, मर जाया करते थे, उनके साथ ही जो उनकी पत्नी है वह भी क्या हो जाती थी, उनको भी जो है मतलब उनके शव के साथ में जिंदा जलाया जा जला दिया जाता था और इस प्रथा को सती प्रथा कहा जाता था। चिता पर जिंदा जल जाने की प्रथा का भी कुछ कहानियों में उल्लेख पाया जाता है। इस प्रकार जो लोग शूरवीरता के आदर्शों का पालन करते थे उन्हें अक्सर इस आदर्श के लिए अपने जीवन का बलिदान करना होता था। मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आपको सब समझ में आ रहा होगा, ठीक है ना। अब यह एक नक्शा है जिसमें वह क्षेत्र को दिखाया गया है जिनकी इस अध्याय में चर्चा की गई है, है ना। आप देख पा रहे हैं यह मध्य प्रदेश है, है ना, मध्य में स्थित है। यह छत्तीसगढ़ है, पहले मध्य प्रदेश का ही हिस्सा हुआ करता था, फिर अलग हो गया, है ना, 2000 के आसपास। इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे कि आप छत्तीसगढ़ से ही लगा हुआ यहाँ पर झारखंड है, ठीक है ना, और झारखंड से ऊपर की ओर लगा हुआ है ये बिहार, ठीक है ना। दोस्तों भारत का नक्शा तो आपका परिचित होगा ही होगा, है ना। आप देख सकते हैं कि अगर मैं बात करूं इस भारत के नक्शे में पश्चिमी दिशा की, तो यहाँ पर आप देखिए गुजरात आपको दिखाई दे रहा है, है ना। पूर्व की अगर मैं बात करूं तो ये हिस्सा आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है ना। मध्य में मध्य प्रदेश है ही, जिसके साथ छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, यह सब जो है जुड़ा हुआ है, जुड़े हुए हैं, है ना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला शीर्षक है क्षेत्रीय सीमांतों से परे कथक नृत्य की कहानी। चलिए जानते हैं इस शीर्षक को, क्या कुछ दिया है इस पैराग्राफ में। दोस्तों, जैसा कि अभी हमने ऊपर देखा कि शूरवीरता की कुछ परंपराएं ही तो परंपराएं थी जो अलग अलग थी, भिन्न भिन्न थी और अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग रूपों में हमें मिल मिल सकती है, है ना। तो नृत्य के विषय में भी हम यही कह सकते हैं, यह बात सत्य है, है ना, कि जो अलग अलग नृत्य हैं वह अलग अलग क्षेत्रों से आए हुए हैं। अब नृत्य के एक रूप जो कथक है उसके बारे में हम जानेंगे इस पैराग्राफ में, उसके इतिहास के बारे में, ठीक है ना। तो दोस्तों, कथक जो है यह नृत्य शैली उत्तर भारत के अनेक भागों से जुड़ी हुई है। याद रखिए, उत्तर भारत की बात की जा रही है ना। मैं आपको पहले नक्शे में दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों, यह जो भारत है ना, यह उत्तर भारत है, ठीक है ना, जो उत्तर दिशा में है, तो यहाँ की बात की जा रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे कथक शब्द की। तो यह शब्द दोस्तों जो है कथा शब्द से निकला है, ठीक है ना, कथा शब्द से निकला हुआ यह शब्द है और इसका जो उपयोग है दोस्तों, जो प्रयोग है, वह संस्कृत और अन्य भाषाओं में कहानी के लिए किया जाता है, है ना। आपने सुना होगा कथा, कथाएं होती हैं, है ना, सत्यनारायण भगवान की कथा होती है, ठीक है ना। अगर आपने रामायण देखी होगी तो उसमें आपको पता होगा कि लवकुश भी जो है वो जब गाते हैं राम भगवान के सामने तो यही गाते हैं कि हम कथा सुनाते रामचंद्र भगवान की। तो इसका उपयोग जो है कहानी के लिए किया जाता है अलग अलग भाषाओं में, ठीक है ना। तो कथा शब्द से निकला है कथक। तो कथक मूल रूप से दोस्तों उत्तर भारत के मंदिरों में कथा यानी कहानी सुनाने वालों की एक जाति थी। अब ये जो कथाकार हैं यह अपने हाव भाव और संगीत से अपने कथावाचन को अलंकृत किया करते थे। पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दियों में भक्ति आंदोलन के प्रसार के साथ कथक एक विशिष्ट नृत्य शैली का रूप धारण करने लगा, ठीक है ना। कौन सी शताब्दियों में? पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दियों में, ठीक है। भक्ति आंदोलन के प्रसार के साथ कथक एक विशिष्ट नृत्य शैली का रूप भी क्या करने लगा, धारण करने लगा। अब ये नृत्य कहाँ से बना ये हमें बताया यार, पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दियों से। जो राधा कृष्ण है, है ना, उनके उनकी जो कहानियां हैं, जैसे यहाँ पर पौराणिक आख्यान के नाम से बताया गया है, और लोक नाट्य के रूप में प्रस्तुत किए जाते थे, ठीक है ना, और जिन्हें रासलीला कहा जाता था। रासलीला में लोक नृत्य के साथ कथक कथाकार के मूल हाव भाव भी क्या होते थे, जुड़े हुए होते थे। दोस्तों, फिर जिक्र आता है मुगल बादशाहों का। तो मुगल बादशाहों और उनके अभिजातों के शासनकाल में कथक नृत्य राज दरबार में प्रस्तुत किया जाता था, जहां इस नृत्य ने अपने वर्तमान अभिलक्षण अर्जित किए और वह एक विशिष्ट नृत्य शैली के रूप में विकसित हो गया। दोस्तों, आगे चलकर यह दो परंपराओं अर्थात घरानों में फूला फला। राजस्थान दोस्तों जयपुर है ना, जहाँ की राजधानी है, के दरबार राज दरबारों में और लखनऊ में अवध के अंतिम नवाब वाजिद अली शाह के संरक्षण में यह एक प्रमुख कला के रूप में उभरा।
इसके बाद में दोस्तों आगे है 1850, है ना, से 1875 के दौरान की कहानी। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं 1850 से 1875 के दौरान, तो यह जो नृत्य शैली के रूप में है इन दो क्षेत्रों में नहीं बल्कि आज के पंजाब, हरियाणा, जम्मू कश्मीर यानी पूरे के पूरे उत्तर भारत की बात की जा रही है और इसके साथ ही बात की जा रही है बिहार तथा मध्य प्रदेश के निकटवर्ती इलाकों में भी पक्के तौर पर क्या हो गया, संस्थापित हो गया, है ना। मुझे उम्मीद है कि आपको यह बात समझ में आ रही होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आगे है कि अनेक अन्य सांस्कृतिक गतिविधियों की तरह कथक को भी 19वीं तथा 20वीं शताब्दियों में अधिकांश ब्रिटिश प्रशासकों ने नापसंद किया, फिर भी यह जीवित बचा रहा और गणिकाओं द्वारा पेश किया जाता रहा। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद तो देश में इसे छह शास्त्रीय नृत्यों के रूप में मान्यता मिल गई। यहाँ पे एक शब्द आया है शास्त्रीय नृत्य, तो इस बॉक्स में हमें उसके बारे में जानकारी दी गई है। आइए जानते हैं शास्त्रीय नृत्य के विषय में। दोस्तों यहाँ पर हमसे यह प्रश्न पूछा गया है कि आखिर कौन सी कला को, किस कला को जो है शास्त्रीय माना जाए। अब इस पे हमें अलग-अलग उदाहरणों के माध्यम से प्रश्न पूछे गए हैं, अलग-अलग बातें कही गई हैं, है ना। इस प्रश्न का उत्तर यहाँ पर यह बताया गया है कि अक्सर बहुत कठिन होता है दे पाना, ठीक है ना। सबसे पहले हमसे पूछा गया है कि क्या हम उस रूप या शैली को शास्त्रीय कहते हैं जिसका विषय धार्मिक हो, यानी वो धर्म से जुड़ा हुआ हो, है ना, जैसे ईश्वर की कथाएं, कहानियां और उनका प्रस्तुतिकरण। या फिर क्या हम उसे शास्त्रीय इसलिए मानते हैं कि क्योंकि उसके लिए अत्यधिक कौशल की आवश्यकता होती है जो कई वर्षों के लंबे प्रशिक्षण से ही प्राप्त होता है, है ना। आप जानते हैं कि यह जो है आसान नहीं होता है ना, इसके लिए बहुत प्रशिक्षण की आवश्यकता पड़ती है, अत्यधिक कौशल की आवश्यकता पड़ती है जो कि आसानी से प्राप्त नहीं होता, मेहनत करनी पड़ती है। या फिर यह शास्त्रीय इसलिए है क्योंकि यह निर्धारित नियमों के अनुसार ही प्रदर्शित या प्रस्तुत किया जाता है और उसमें विभिन्नताओं को प्रोत्साहन नहीं दिया जाता है। ये कुछ ऐसे प्रश्न हैं जिन पर हमें विचार करने की आवश्यकता है। दोस्तों यह भी स्मरणीय है कि बहुत से ऐसे नृत्य रूपों में जिन्हें लोक नृत्य की श्रेणी में रखा गया है, यहाँ पर बताया है कि वे विशिष्टताएं पाई जाती हैं जिन्हें शास्त्रीय रूपों में जो है विशिष्ट लक्षण क्या किया जाता है, बताया जाता है। दोस्तों यहाँ पर यह भी बताया गया है कि शास्त्रीय विशेषण का प्रयोग उन कला रूपों की श्रेष्ठता का सूचक हो सकता है, फिर भी यह हमेशा शब्दशः सही नहीं होता है। अब यहाँ पे कुछ अन्य नृत्यों के बारे में जो है बताया गया है, आप इस चित्र को देख सकते हैं, है ना। ये कथक करती हुई नृत्यांगनाएं हैं और एक दरबार का ये चित्र है, दरबारी चित्र है। यहाँ पर नाम दिया गया है भरतनाट्यम का, है ना। कथकली उड़ीसा, ओडिसी, कुचिपुड़ी और मणिपुरी, है ना। इसमें यहाँ पर यह लिखा है कि इनमें से किसी एक नृत्य के रूप के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए कहा है, ठीक है। तो मैं आपको दो तीन के विषय में बता देता हूँ, एक ही क्या बात है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ भरतनाट्यम के विषय में, ठीक है ना। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं भरतनाट्यम की, तो भरतनाट्यम मुख्य रूप से एक शास्त्रीय नृत्य शैली है जो कि दक्षिण भारत की है। इसमें दोस्तों तीन कलाओं का समावेश है, ठीक है ना। यहाँ तीन कलाओं को अपने पास समे, अपने साथ समेटे हुए है। दोस्तों यह भरत मुनि का नाट्य शास्त्र है, उस पर आधारित है। इस शैली के लिए चिदम्बरम के प्राचीन मंदिर की मूर्तियां जो है वह प्रेरणा स्रोत है। इसके बाद में अब हम बात करेंगे कथकली की, जो कि केरल से संबद्ध है। तो दोस्तों कथकली जो है वह सत्रहवीं शताब्दी से शुरू हुआ था और यदि हम विद्वानों की माने तो रामनाट्यम जो कि तमपुरान द्वारा रचा गया था, उसी का यह एक विकसित रूप है। यह त्रावणकोर, कोचीन और मालाबार के आसपास की एक प्रचलित नृत्य शैली है। इसके साथ ही यह एक सुप्रसिद्ध शास्त्रीय रंग कला भी है। इसके बाद हम बात करेंगे ओडिसी की, ठीक है ना। तो ओडिसी के बारे में भी मैं आपको बता देता हूं। यह एक शास्त्रीय नृत्य शैली है जो कि उड़ीसा की है। ओडिसी सबसे पुराने जीवित नृत्यों नृत्य रूपों में से एक माना जाता है। देवदासियां जो कि मंदिर में नृत्य किया करती थी, उनसे इनका जन्म हुआ। शिलालेखों में भी इस नृत्य का उल्लेख हमें मिल जाता है। मुझे उम्मीद है आपको यह समझ में आया होगा। इसके बाद में दोस्तों जो है अगला शीर्षक है वह है संरक्षकों के लिए चित्रकला या लघु चित्रों की परंपरा। आइए इसे जानते हैं, समझते हैं कि इस पैराग्राफ में क्या कुछ खास है। दोस्तों यहाँ पर बताया गया है एक अन्य परंपरा जो कि कई रीतियों से विकसित हुई, वह थी लघु चित्रों की परंपरा। अब इसमें क्या होता था दोस्तों, जैसे कि मैं आपको बता दूं कि लघु चित्र है ना, यानी कि छोटा चित्र, ठीक है ना। तो कोई भी किसी सभा के बारे में या किसी आ, किसी जैसे कोई राजा शिकार पर गया हो या फिर नृत्य हो रहे हो, है ना, कार्यक्रम हो रहे हो, लोकगीत कोई प्रस्तुत कर रहा है, तो इन सभी विभिन्न घटनाओं को जो है एक चित्र के माध्यम से जो है प्रस्तुत किया जाता था, बताया जाता था। या इस, इस इन चित्रों के माध्यम से हमें अलग अलग प्रकार की जानकारियां प्राप्त होती थी, ठीक है ना। तो इसी के बारे में यहाँ पे बताया गया है कि जैसा कि उनके नाम से पता चलता है, छोटे आकार के चित्र होते थे और आमतौर पर यानी सामान्य रूप से इन पर जल रंगों से कपड़े या कागज पर चित्रित किया जाता था इन्हें, ठीक है ना। कुछ प्राचीनतम लघु चित्र है ना, तालपत्र अथवा लकड़ी की तख्तियों पर चित्रित किए गए थे, ठीक है ना। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो पश्चिम भारत है, है ना, इनमें जो जैन ग्रंथ है ना, उनमें हमें सर्वाधिक सुंदर चित्र जो है मतलब प्राप्त हुए हैं, ठीक है ना, इनको बनाने के लिए प्रयोग किए गए हैं। इसके अलावा मुगल बादशाह अकबर, जहांगीर और शाहजहां ने अत्यंत कुशल चित्रकारों को जो है संरक्षण प्रदान किया था। और प्राथमिक रूप से इतिहास और काव्यों की पांडुलिपियां ये क्या करते थे, चित्रित किया करते थे। पांडुलिपियां बनाया करते थे, उनमें चित्रित किया करते थे, चित्र बनाते थे, लघु चित्र, इतिहास को बताने के लिए, काव्यों को बताने के लिए। हमने जब मुगल बादशाहों के बारे में पढ़ा तो तैमूर के साथ जो उनकी तस्वीरें थी, जो उनकी वंशावली को बता रही थी, है ना, पीढ़ी दर पीढ़ी कैसे अलग अलग राजा आए, तो वह सब हमें देखने को मिला है, ठीक है ना। इस चित्र को देखिए जो बाईं ओर आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है ना, यह शिकार करने गए अकबर के आराम करते हुए समय की फोटो है, आप देख सकते हैं, ठीक है ना। दोस्तों इसके बाद में ये जो पांडुलिपियां हैं ये आमतौर पर चटक रंगों में चित्रित की जाती थी, है ना, चटक रंग जो खुलकर उठकर सामने दिखाई दे, है ना, और उनमें दरबार के जो दृश्य हुआ करते थे वह दिखाते थे। अब दृश्यों से तात्पर्य जैसे कि लड़ाई हो गई, युद्ध हुए, शिकार के दृश्य हो गए, सामाजिक जीवन के भी बहुत सारे पहलू होते हैं दोस्तों, जैसा कि मैंने भी आपको पहले बताया था, है ना, तो वो सब चित्रित किए जाते थे। अक्सर उपहार के तौर पर, गिफ्ट के रूप में जो है दोस्तों, यह जो चित्र है इनका आदान प्रदान किया जाता था, है ना, इनको इनका लेन देन होता था। और कुछ गिने चुने लोगों, यानी कि जो बादशाह और उनके बहुत ही घनिष्ठ जन है, वही उनके द्वारा इन्हें देखा जा सकता था। ये चित्र को आप ध्यान से देख पा रहे हैं किस प्रकार से यहाँ पर हाथी, घोड़े, सेना, ये सब आपको दिख रही हैं, ठीक है ना। दोस्तों मुगल साम्राज्य के पतन के साथ, है ना, जैसे मुगल साम्राज्य का पतन हुआ तो उसके साथ बहुत सारे जो चित्रकार थे उस समय, ठीक है, मुगल साम्राज्य का पतन हो गया तो मुगल दरबार को छोड़कर उन्हें जाना पड़ा। मुगल दरबार को छोड़कर वो कुछ नए उभरने वाले जो क्षेत्रीय राज्य थे, अध्याय दस में हमें देखने को मिलेगा, उनके दरबारों में वह जो है चले गए। और इसके परिणाम से क्या हुआ, मुगलों की कलात्मक रुचियों ने दक्षिण के क्षेत्रीय दरबारों और राजस्थान के राजपूती दर, राज दरबारों को प्रभावित किया। लेकिन इसके साथ ही उन्होंने अपनी विशिष्ट विशेषताओं को भी क्या रखा दोस्तों, सुरक्षित रखा। आप जानते हैं कि यदि कोई चित्रकार है, है ना, आला दर्जे का है, अव्वल दर्जे का है, तो वह चित्रकारी करेगा, ठीक है ना। मुगल उदाहरणों का अनुसरण करते हुए जो है शासकों तथा उनके दरबारों के दृश्य चित्रित किए जाने लगे। अब दोस्तों कोई चित्रकार है तो वह जहां भी जाएगा चित्र ही बनाएगा, ठीक है ना। लेकिन जब अंतर कहाँ से पड़ेगा, क्षेत्रों से अंतर पड़ जाएगा। मान लीजिए कि वह किसी एक क्षेत्र में गया है, पहले वहां चित्र बना रहा था, अब दूसरे क्षेत्र में चला गया, वहां का रहन सहन अलग है, पहनावा अलग है, भोजन अलग है, है ना, लोग अलग है, उनकी भाषाएं अलग है, तो चित्रों में भी इसका असर जो है वह देखने को मिलता है। इनके साथ साथ मेवाड़, जोधपुर, बूंदी, कोटा, किशनगढ़ ऐसे केंद्रों में पौराणिक कथाओं तथा काव्यों के विषयों का चित्रण बराबर जारी रहा। अब आप समझ सकते हैं कि किस प्रकार से जो है क्षेत्रीय संस्कृतियों का विकास होता चला गया और कैसे इन्होंने अपने आप को संपन्न बनाया। क्षेत्रीय संस्कृतियों ने कैसे, क्षेत्रीय संस्कृतियां कब संपन्न हुई होंगी, जब वह आपस में विचारों का आदान प्रदान जो है हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा। और दोस्तों ऐसा ही एक अन्य क्षेत्र था आधुनिक हिमाचल प्रदेश के इर्द गिर्द, हिमालय की तलहटी का।
इलाका। इस चित्र को देख सकते हैं आप, होली खेलते हुए महाराणा राम सिंह द्वितीय को बताया गया है। राजपूत लघु चित्र है, कोटा से प्राप्त है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। सत्रहवीं शताब्दी के बाद वाले वर्षों में इस क्षेत्र में लघु चित्रकला की एक साहसपूर्ण और भावप्रवण शैली का विकास हो गया। भावप्रवण शैली से तात्पर्य होता है दोस्तों जो भावों की अभिव्यक्ति करे, ठीक है ना, जिसे बसोहली शैली कहा जाता है। यहाँ जो सबसे लोकप्रिय पुस्तक चित्रित की गई थी दोस्तों वह थी भानुदत्त की रसमंजरी। सत्रह सौ उनचालीस में नादिर शाह के आक्रमण और दिल्ली विजय के परिणाम से परिणाम स्वरूप मुगल कलाकार मैदानी इलाकों की अनिश्चितताओं से बचने के लिए पहाड़ी क्षेत्रों की ओर पलायन कर जाते हैं, ठीक है ना। दोस्तों इस चित्र को ध्यान से देखिए, यह कृष्ण, राधा और उसकी सखियां पहाड़ी लघु चित्र कांगड़ा है, कांगड़ा का दिखाया गया है। अभी इसके विषय में हम आगे चर्चा करेंगे। आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरती से इस चित्र को बनाया गया है, है ना। पेड़ पौधे कितने अलग दिखाई दे रहे हैं, है ना, ठीक है। और जब ये लोग गए तो उन्हें वहां जाते ही आश्रयदाता अपने तैयार मिल गए। इसके फलस्वरूप क्या हुआ दोस्तों, चित्रकारी की कांगड़ा शैली विकसित हुई, जिसका अभी एक उदाहरण हमने देखा, ठीक है ना। दोस्तों 18वीं शताब्दी के बीच में, 18वीं शताब्दी के मध्य भाग तक कांगड़ा के कलाकारों ने एक नई शैली विकसित कर ली थी, ठीक है ना, जिसमें लघु चित्रकारी में एक नई जान डाल दी थी जिसने, ठीक ठीक है। और उनकी जो प्रेरणा का स्रोत है वह क्या थे, वह थी वहां की वैष्णव परंपराएं, ठीक है ना। वैष्णव परंपराएं क्या होती है यह हमने अध्याय 8 में बहुत अच्छे से सीखा जाना। ठंडे नीले और हरे रंगों सहित कोमल रंगों का प्रयोग और विषयों का काव्यात्मक निरूपण कांगड़ा शैली की विशेषता थी, ठीक है ना। दोस्तों हमें यहाँ पर एक चीज याद रखनी है, स्मरण में रखना है कि जो साधारण स्त्री पुरुष थे ना, सिर्फ चित्रकार लोग ही नहीं बल्कि साधारण स्त्री पुरुष भी जो है बर्तनों पर, दीवारों पर, कपड़ों पर, फर्श आदि पर जो है अपनी कलाकृतियां चित्रित किया करते थे और कला के इन नमूनों में से कुछ ही बच पाते थे। इसके विपरीत लघु चित्र राजमहलों में सावधानी पूर्वक रखे जाते थे, जिससे वे सदियों तक सुरक्षित रह सके। इसके बाद में जिक्र आता है दोस्तों बंगाल का। बंगाल नजदीक से एक नजर, आइए इसे भी जानते हैं। एक क्षेत्रीय भाषा का विकास। दोस्तों जैसा कि हमने शुरुआत में देखा, यानी कि प्रारंभ में देखा है ना, अक्सर हम क्षेत्रों के नाम वहां के निवासियों द्वारा बोली जाने वाली भाषा के अनुसार निर्धारित करते हैं, ठीक है ना। इस पुस्तक में भी कुछ उदाहरण दिए हैं, कुछ मैं भी आपको बता देता हूँ, है ना। आ, जैसे कि दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो आ, मराठी है, है ना, अब वो बोली जाती है। तो मैं आपको बता दूं, मराठी का नाम मराठी संभवतः जो है वो इसलिए रखा गया क्योंकि जो राजा थे उस उस समय उनको रठीक कहा जाता था, है ना। तो जो महाराजा है उनको महाराठा महाराठी कहा गया और उनके द्वारा बोली गई जो भाषा है, उनके द्वारा उपयोग में लाई जाने भाषा वो मराठी हो गई, ठीक है ना। तो इसलिए हम ये मान लेते हैं कि जैसे बंगाल में लोग हमेशा बंगाली बोलते हैं, है ना। लेकिन दोस्तों ये एक दिलचस्प बात है कि आज बंगाली जो है वह संस्कृत से निकली हुई भाषा मानी जाती है। प्रारंभिक यानी शुरुआती ईसा पूर्व की यहाँ पे बताया प्रथम सहस्त्राब्दी के मध्य के भाग के संस्कृत ग्रंथों के अध्ययन से हमें यह पता चलता है कि बंगाल के लोग संस्कृत से उपजी हुई भाषाएं नहीं बोलते थे। तो फिर ये प्रश्न है कि नई भाषा का उद्भव कैसे हुआ, ये जानते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो बंगाली रामायण है, है ना, उसके तालपत्र की पांडुलिपि का यह एक पृष्ठ है, आप देख सकते हैं। दोस्तों ईसा से पूर्व चौथी से तीसरी शताब्दी से बंगाल और मगध ना, यानी कि दक्षिण बिहार के बीच वाणिज्यिक संबंध स्थापित होने लगे थे, ठीक है। और इसी के कारण जो है संस्कृत का प्रभाव क्या हो गया होगा, बढ़ता गया होगा। दोस्तों चौथी शताब्दी आती है, है ना, और चौथी शताब्दी के मध्य में दौरान गुप्तवंशीय शासक जो थे, है ना, उन्होंने उत्तरी बंगाल पर अपना राजनीतिक नियंत्रण स्थापित कर लिया था। दोस्तों जब भी मैं आपसे ये कहता हूं कि चौथी शताब्दी के दौरान, 19वीं शताब्दी के दौरान, 8वीं शताब्दी के दौरान, 12वीं, 17वीं, तो आप कृपया इन्हें याद रखने का थोड़ा सा प्रयास कीजिएगा। किन्हें याद रखने का? इन शताब्दियों को नहीं, इन शताब्दियों से जुड़े हुए जो वंश है, जो शासक है, उन्हें याद रखने का प्रयास कीजिएगा। जैसे चौथी शताब्दी का जिक्र आया और गुप्त वंश, है ना, तो चौथी शताब्दी के दौरान गुप्त वंशीय शासकों ने उत्तरी बंगाल पर अपना राजनीतिक नियंत्रण स्थापित कर लिया। फिर क्या हुआ दोस्तों, वहां जो ब्राह्मण थे उनको उन्होंने क्या कर दिया, बसाना शुरू कर दिया कि भाई आप भी यहाँ पे आकर बसना शुरू करें। इस प्रकार से दोस्तों गंगा की मध्य घाटी के भाषाई तथा सांस्कृतिक प्रभाव अधिक प्रबल होते चले गए। और दोस्तों 7वीं शताब्दी में चीनी यात्री ह्यूनसोंग ने यह पाया कि बंगाल में हर जगह सर्वत्र संस्कृत से संबंधित भाषाओं का प्रयोग हो रहा है। कौन सी भाषाओं का प्रयोग हो रहा है? संस्कृत से संबंधित भाषाओं का प्रयोग हो रहा है। किसने बताया ये? चीनी यात्री ह्यूनसोंग ने। दोस्तों 8वीं शताब्दी से जो पाल शासक थे, है ना, उनके अंतर्गत एक क्षेत्रीय राज्य का उद्भव हो गया, है ना। हमने अध्याय 2 में इनके बारे में दोस्तों पढ़ा था, है ना, हमने त्रिपक्षीय संघर्ष के विषय में पढ़ा था, आप याद कीजिए, ठीक है ना। 14वीं से 16वीं शताब्दियों के बीच बंगाल पर सुल्तानों का शासन रहा, जो दिल्ली में स्थित शासकों से स्वतंत्र थे, ठीक है ना। फिर पंद्रह सौ छियासी, 1586 में जब अकबर ने इस प्रदेश यानी कि बंगाल को जीत लिया तो उसे सूबा माना जाने लगा। उस समय दोस्तों प्रशासन की भाषा फारसी थी, लेकिन बंगाली एक क्षेत्रीय भाषा के रूप में विकसित हो रही थी। वस्तुतः क्या हुआ दोस्तों, पंद्रहवीं शताब्दी तक आते आते उपभाषाओं तथा बोलियों का जो बंगाली समूह है एक सामान्य साहित्यिक भाषा के द्वारा एकबद्ध हो गया और यह साहित्यिक भाषा उस क्षेत्र के पश्चिमी भाग की बोलचाल की भाषा थी, जिससे अब जो है दोस्तों बंगाल कहा जाता है। यद्यपि बंगाली का उद्भव संस्कृत से ही हुआ, पर यह अपने क्रम विकास की अनेक अवस्थाओं से गुजरी है। इसके अलावा गैर संस्कृत शब्दों का एक विशाल शब्द भंडार जो जनजातीय भाषाओं, फारसी और यूरोपीय भाषाओं सहित अनेक स्रोतों से इसे प्राप्त हुआ है, आधुनिक बंगाली का एक हिस्सा बन गया है। इसके बाद में दोस्तों आगे बात आता है बंगाली की एक प्रारंभिक साहित्य की, जो कि दो श्रेणियों में से बांटा जा सकता है। एक श्रेणी संस्कृत की ऋणी है और दूसरी उससे स्वतंत्र है। दोस्तों जो पहली श्रेणी है उसमें संस्कृत महाकाव्यों के अनुवाद है ना, यहाँ पर उदाहरण दिए गए हैं आपके सामने। मंगल काव्य, शाब्दिक अर्थों में शुभ यानी मांगलिक काव्य जो स्थानीय देवी देवताओं से संबंधित है, और भक्ति साहित्य जैसे गौड़ीय वैष्णव आंदोलन के नेता श्री चैतन्य देव की जीवनियां जो कि अध्याय आठ में शामिल थी, आदि हमें देखने को मिलता है। दूसरी श्रेणी में दोस्तों जो है नाथ सहित शामिल है, जैसे मैनामती गोपीचंद्र के गीत, धर्म ठाकुर की पूजा से संबंधित कहानियां, परी कथाएं, लोक कथाएं और गाथा गीत। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने से पहले हम जान लेते हैं इस बॉक्स में दी गई जानकारी जो है मैनामती गोपीचंद्र और धर्म ठाकुर शीर्षक के अंतर्गत। दोस्तों नाथ लोगों के बारे में यहाँ पे बताया गया है, ठीक है ना। ये अलग अलग प्रकार की यौगिक क्रियाएं करने वाले सन्यासी हुआ करते थे, ठीक है ना। यह गीत विशेष जो अक्सर अभिनीत किया जाता है, यह बताता है कि रानी मैनामती ने अपने पुत्र गोपीचंद्र को अनेक बाधाओं के समक्ष संन्यास का मार्ग अपनाने को किस प्रकार से प्रोत्साहित किया था। धर्म ठाकुर एक क्षेत्रीय लोकप्रिय देव है जिनकी पूजा अक्सर एक पत्थर या काठ की मूर्ति के रूप में की जाती है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, पहली श्रेणी के जो ग्रंथों का काल था, जो समय था, उसका निर्णय करना अपेक्षाकृत दोस्तों सरल है। अब ऐसा क्यों है, सरलता से हम आ, समय का जो है निर्णय कैसे कर सकते हैं, कौन सा समय होगा, क्योंकि ऐसी अनेक पांडुलिपियां दोस्तों जो हमें प्राप्त हुई है, पाई गई है, जिनमें यह इंगित किया गया है कि उनकी रचना पंद्रहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध और अठारहवीं शताब्दी के मध्य भाग के बीच में की गई थी। लेकिन जब बात आती है दोस्तों दूसरी श्रेणी की, तो दूसरी श्रेणी की जो कृतियां हैं वो मौखिक रूप से कहीं सुनी जाती थी, इसलिए उनका काल निर्णय सही सही नहीं किया जा सकता था, मौखिक थी। तो वे खास तौर पर पूर्वी बंगाल में लोकप्रिय थी, जहां ब्राह्मणों का प्रभाव अपेक्षाकृत कैसा था, कम था।
अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं अगले शीर्षक के विषय में, जो है पीर और मंदिर। इसे जानने से पहले हम यह पीर शब्द का अर्थ देख लेते हैं, क्योंकि मंदिर का अर्थ तो हमें पता ही है। दोस्तों, पीर का अर्थ होता है आध्यात्मिक मार्गदर्शक, जो कि हमें अध्यात्म के रूप तौर पर हमारा मार्गदर्शन करे अध्यात्म के क्षेत्र में, ठीक है ना। इसके बारे में यहाँ पर यह बताया गया है कि यह फारसी भाषा का एक शब्द है, ठीक है। चलिए अब इस पैराग्राफ को पढ़ना शुरू करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर बताया गया है कि 16वीं शताब्दी से जो लोग हुआ करते थे ना, उन्होंने बहुत बड़ी संख्या में क्या किया, पश्चिम बंगाल के जो कम उपजाऊ क्षेत्र उस समय हुआ करते थे उनको छोड़ दिया, क्योंकि वह क्षेत्र कम उपजाऊ थे, और छोड़कर कहां चले गए, दक्षिण पूर्वी बंगाल के जंगली तथा दलदली इलाकों में उन्होंने प्रवास करना शुरू कर दिया। अब दोस्तों, जैसे जैसे वे पूर्व की ओर बढ़ते चले गए, वे और जंगलों को वो साफ करके भूमि में धान की खेती करने लग गए। शनै शनै यानी कि धीरे धीरे स्थानीय मछुआ तथा स्थानांतरीय खेती करने वाले लोग अक्सर जनजातीय थे, किसानों के नए समुदायों में मिल गए, ठीक है ना। और दोस्तों, इन्हीं दिनों बंगाल पर मुगलों का नियंत्रण स्थापित हो गया था, ठीक है, जिन्होंने क्या किया, पूर्वी डेल्टा प्रदेश के केंद्रीय भाग में स्थित एक नगर है जिसका जिक्र आता है, वो है दोस्तों ढाका नगर, ठीक है ना, पूर्वी डेल्टा प्रदेश के केंद्रीय भाग में उसमें अपनी राजधानी स्थापित कर ली। किन्होंने? मुगलों ने। और अधिकारी और कर्मचारी लोग भूमि प्राप्त करके अक्सर उस पर मस्जिदें बना लेते थे, जो इन इलाकों के धार्मिक रूपांतरण के केंद्रों के रूप में काम आया करती थी। दोस्तों, प्रारंभ में बाहर से आकर यहाँ बसने वाले लोग इन अस्थिर परिस्थितियों में रहने के लिए कुछ व्यवस्था तथा आश्वासन चाहते थे, ठीक है ना। ये सुख सुविधाएं तथा आश्वासन उन्हें कहाँ से मिलता था? उन्हें मिलता था समुदाय के नेताओं से, वो उन्हें प्रदान करते थे। अब ये नेता शिक्षकों और निर्णायकों की भूमिका भी अदा किया करते थे। कोई ज्ञान देना हो, किसी प्रकार की कोई शिक्षा देनी हो, है ना, उसकी भी भूमिका यह अदा करते थे। और कभी-कभी दोस्तों ऐसा समझा जाता था कि इन नेताओं के पास कुछ अलौकिक शक्तियां हैं, ठीक है ना, क्योंकि लोगों की मजबूरियों को जो है या फिर उनकी जो, उनकी ये कहना चाहिए कि उनकी जो ज़रूरतें हैं उनकी पूर्ति करते थे, है ना, उनके दुख दर्दों को दूर करने का प्रयास करते थे, उन्हें आध्यात्मिक मार्ग पर आगे बढ़ने के लिए प्रशस्त किया करते थे, आध्यात्मिक मार्ग उनका प्रशस्त करते थे, और स्नेह और आदर से लोग इन्हें पीर कहा करते थे। दोस्तों, इस पीर श्रेणी में संत या सूफी और अन्य धार्मिक महानुभाव, साहसी उपनिवेशी देवत्व प्राप्त सैनिक एवं योद्धा, विभिन्न हिंदू एवं बौद्ध देवी देवता और यहाँ तक कि जीवात्माएं भी शामिल थी, ठीक है ना। कौन-कौन शामिल थे दोस्तों? साहसी उपनिवेशी, देवत्व को प्राप्त कर लेने वाले सैनिक या फिर योद्धा और विभिन्न प्रकार के हिंदू एवं बौद्ध देवी देवता, और दोस्तों यहाँ तक कि जीवात्माएं इनमें भी शामिल थी।
पीरों की पूजा पद्धतियां बहुत ही लोकप्रिय हो गई थी दोस्तों, और उनकी मज़ारें बंगाल में लगभग हर जगह सर्वत्र पाई जाती थी, ठीक है ना। इसके बाद दोस्तों इस अगले पैराग्राफ को पढ़ते हैं और उससे पहले दोस्तों जान लेते हैं जीववाद का अर्थ। यह मानना कि पेड़ पौधे, जड़ वस्तुओं और प्राकृतिक घटनाओं में भी जीवात्मा है, ठीक है ना। इसे क्या कहते हैं दोस्तों? जीववाद कहते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। बंगाल में पंद्रहवीं शताब्दी के बाद में जो बाद में जो वर्ष आए, कुछ समय आया, उसमें मंदिर बनाने का दो दौर जो है वह जोरों पर रहा दोस्तों। यह हमने अध्याय दो और पांच में भली भांति पढ़ा जाना है, ठीक है ना। उन्नीसवीं शताब्दी में आकर दोस्तों यह जो है समाप्त हो जाता है, यानी अठारह सौ से अठारह सौ निन्यानवे के बीच में। दोस्तों हमने देखा है अध्याय दो और पांच में कि मंदिर और अन्य धार्मिक भवन जो है वह अक्सर उन व्यक्तियों या समूहों द्वारा बनाए जाते थे जो कि कैसे थे, शक्तिशाली थे या शक्तिशाली बन रहे थे, ठीक है ना। वे इनके माध्यम से अपनी शक्ति तथा भक्ति भाव का प्रदर्शन करना चाहते थे। बंगाल में साधारण ईंटों और मिट्टी गारे से अनेक मंदिर निम्न सामाजिक समूहों जैसे कालू यानी कि तेली, कंसारी जो कि घंटा धातु के कारीगर माने जाते हैं, आदि के समर्थन से बनते थे। दोस्तों यूरोप की व्यापारिक कंपनियों के आ जाने से नए आर्थिक अवसर पैदा हो गए थे। इन सामाजिक समूहों से संबंधित अनेक परिवारों ने इन अवसरों का क्या किया, लाभ उठाया। जैसे जैसे लोगों की सामाजिक तथा आर्थिक स्थिति सुधरती गई, उन्होंने इन स्मारकों के निर्माण के माध्यम से अपनी प्रस्थिति या प्रतिष्ठा की घोषणा कर दी। जब स्थानीय देवी देवता जो पहले गांवों में छान छप्पर वाली झोपड़ियों में पूजे जाते थे, उनको ब्राह्मणों द्वारा मान्यता प्राप्त कर दी गई, तो उनकी प्रतिमाएं मंदिरों में स्थापित की जाने लगी। ये चित्र आप देख रहे हैं दोस्तों, इस चित्र को देखिए, यह दो चाला, एक दो चाला छप्परदार झोपड़ी है। दो चाला का अर्थ क्या होता है दोस्तों? दो चाला का अर्थ होता है दोहरी छत होना। एक इस तरफ देख रहे हैं आप और एक इसी तरफ होगी, ठीक है ना। और यह एक चौचाला मंदिर है। यहाँ पर चार छत होती है जो इस प्रकार से त्रिकोणाकार जो है लगभग हुआ करती है, है ना, ऊपर की ओर एक बिंदु में आकर के मिल जाती है। इसे चौचाला मंदिर कहा जाता है और इसे दो चाला, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। इस चित्र को आप देख रहे हैं, यह चित्र गोपियों के साथ कृष्ण श्यामपुर मंदिर से पकी मिट्टी की एक पटिया विष्णुपुर से प्राप्त हुई है, ठीक है ना। बीच में आप देख रहे हैं कृष्ण है। आगे बढ़ते हैं। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया दोस्तों, इन मंदिरों की शक्ल या आकृति बंगाल की छप्परदार झोपड़ियों की तरह दो चाला यानी दो छतों वाली या चौचाला यानी कि चार छतों वाली होती थी। दोस्तों यहाँ पर हमसे कहा जा रहा है कि पांचवें अध्याय में वर्णित बंगाली गुंबद को याद करें, है ना। हमने जैसे पांचवें अध्याय में देखा था, आपने नहीं देखा तो आप वीडियो में जाके देख सकते हैं। इसके कारण मंदिरों की स्थापत्य कला में विशिष्ट बंगाली शैली का प्रादुर्भाव हुआ। अपेक्षाकृत अधिक जटिल चौचाला यानी चार छतों वाली ढांचे में चार त्रिकोणीय छतें चार दीवारों पर रखी जाती थी, जो ऊपर तिर्यक रेखा या एक बिंदु तक जाती थी। मैंने अभी आपको चित्र में बताया था बना करके।
दोस्तों, मंदिर आमतौर पर एक वर्गाकार चबूतरे पर बनाए जाते थे। उनके भीतरी भाग में कई सजावट, कोई सजावट जो है वह नहीं होती थी, लेकिन अनेक मंदिरों की बाहरी दीवारें चित्रकारियों, सजावटी टाइलों अथवा मिट्टी की पट्टियों से सजी होती थी। कुछ मंदिरों में विशेष रूप से पश्चिम बंगाल के बांकुरा जिले में विष्णुपुर के मंदिरों में ऐसी सजावटें अत्यंत उत्कृष्ट कोटि तक पहुंच चुकी थी। इसके बाद में दोस्तों अगला शीर्षक आता है मछली भोजन के रूप में। आइए इस शीर्षक को भी पढ़ते हैं, जानते हैं। दोस्तों, परंपरागत भोजन संबंधी आदतें आमतौर पर स्थानीय रूप से उपलब्ध खाद्य पदार्थों पर निर्भर करती है। मान लीजिए कि आप किसी ऐसी जगह पर रहते हैं, किसी ऐसे स्थान पर रहते हैं जहां पर आपको अधिक मात्रा में सेब का उत्पादन होता है, तो सामान्य सी बात है कि वहां के भोजन में यह जरूर वहां के फलों में जो है शामिल किया जाएगा, ठीक है ना। तो दोस्तों, बंगाल एक नदीय मैदान है, यहाँ मछली और धान की उपज बहुतायत से होती है, इसलिए यह बिल्कुल स्वाभाविक है दोस्तों कि इन दोनों वस्तुओं को गरीब बंगालियों की भोजन सूची में भी प्रमुख स्थान प्राप्त है। मछली पकड़ना वहां का प्रमुख धंधा रहा है और बंगाली साहित्य में मछली का स्थान स्थान पर उल्लेख मिलता है। और दोस्तों, इससे ज्यादा और क्या होगा कि मंदिरों और बौद्ध विहारों की दीवारों पर जो मिट्टी की पट्टियां लगी है उनमें भी मछलियों को साफ करते हुए टोकरियों में भरकर बाजार ले जाते हुए दर्शाया गया है। दोस्तों, आप इस चित्र को देख रहे हैं, घरेलू उपयोग के लिए मछली तैयार करते हुए विशालक्ष्मी मंदिर से पक्की मिट्टी का एक फलक, आरामबाग, ठीक है ना, ठीक है। दोस्तों, ब्राह्मणों को सामिष भोजन करने की अनुमति नहीं थी, ठीक है ना, सामिष मतलब मांसाहार। लेकिन स्थानीय आहार में मछली की लोकप्रियता को देखते हुए ब्राह्मण धर्म के विशेषज्ञों ने बंगाली ब्राह्मणों के लिए इस निषेध में ढील दे दी। बृहद धर्म पुराण, जो कि बंगाल में रचित तेरहवीं शताब्दी का एक संस्कृत ग्रंथ है, उसने स्थानीय ब्राह्मणों को कुछ खास किस्मों की मछली खाने की अनुमति दे दी। इसके पश्चात दोस्तों, अब हम बात करेंगे यूरोप में राष्ट्र राज्यों के उदय की, जो इस बॉक्स में जानकारी दी गई है। आइए जानते हैं, इसको मैं शब्दशः आपके सामने पढ़ना चाहूंगा और समझाने का प्रयास करूंगा। दोस्तों, 18वीं शताब्दी का जिक्र आता है। जैसे जैसे 18वीं शताब्दी अपने अंत तक पहुंची, वैसे वैसे यूरोप के लोग स्वयं को एक साम्राज्य, जैसे कि उदाहरण भी यहाँ पे दिया हुआ है, ऑस्ट्रिया हंगरी साम्राज्य की प्रजा या किसी चर्च जैसे यूनानी रूढ़िवादी चर्च के सदस्य मानते थे, ठीक है ना। लेकिन दोस्तों, 18वीं शताब्दी के अंतिम शासकों में लोग स्वयं को एक ऐसे समुदाय के सदस्य के रूप में भी पहचानने लगे जो कि एक भाषा जैसे कि फ्रेंच या जर्मन बोलते थे। दोस्तों, प्रारंभिक 19वीं शताब्दी में रोमानिया में विद्यालयी पाठ्य की पुस्तकें ग्रीक भाषा के स्थान पर रोमानियन में लिखी जाने लगी और हंगरी में लैटिन के स्थान पर हंगेरियन को राजभाषा के रूप में अपनाया गया।
और यह और इसी प्रकार की अन्य प्रक्रियाओं ने क्या किया, लोगों को यह बोध कराया कि प्रत्येक भाषी समुदाय एक अलग राष्ट्र था। 19वीं शताब्दी के अंतिम दशकों में इटली और जर्मनी के एकीकरण के लिए हुए आंदोलनों ने इस आंदोलनों ने इस भावना को और अधिक बल दिया। ठीक है ना दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि यह आपको समझ में अध्याय पूरी तरह से आ गया होगा और यदि यह अध्याय आपको समझ में आया है तो इस वीडियो की लिंक को आप ज़रूर साझा साझा करें, शेयर करें अपने दोस्तों, मित्रों, साथियों, परिजनों, सहपाठ सहपाठियों के साथ में, ताकि अधिक से अधिक लोग इस वीडियो वीडियो का लाभ ले पाएँ और जान पाएँ इस महत्वपूर्ण जानकारियों को जो इस अध्याय में आपको दी गई हैं। पहले के भी सभी वीडियो जो है चैनल पर अपलोड कर दिए गए हैं। अगर आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो मेरा आपसे निवेदन है कि उन वीडियो को भी आप जा करके देख सकते हैं। दोस्तों जल्द ही मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।